दोस्तों, खुद का घर खरीदना आज हर व्यक्ति का सपना होता है और इस सपने को पूरा करने में हमारी मदद करता है होम लोन। लेकिन होम लोन लेना एक जटिल प्रोसेस है और ज़्यादातर बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों में होम लोन के लिए अलग-अलग क्राइटेरिया निर्धारित होता है। होम लोन के इस क्राइटेरिया की जानकारी ही आसानी से लोन स्वीकृत कराने में आपकी मदद करती है। तो यदि आप भी होम लोन की इस जटिल प्रोसेस से बचना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि होम लोन का क्राइटेरिया क्या है, तो यह वीडियो आपको पूरा देखना चाहिए, क्योंकि आज की हम इस वीडियो में होम लोन के क्राइटेरिया को समझाने की कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मंगलेश, आप हैं हमारे चैनल पर नो बकवास ओनली फाइनेंस। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, वैसे तो हर बैंक और हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों का होम लोन देने का अपना अपना क्राइटेरिया होता है, लेकिन आज हम होम लोन के बेसिक क्राइटेरिया के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, जिससे आप आसानी से होम लोन लेने का प्लान बना सकते हैं। और इस क्राइटेरिया में सबसे पहला पॉइंट है होम लोन के लिए स्थायी वित्तीय स्थिति। जी हाँ दोस्तों, बैंक या फाइनेंस कंपनी आपकी स्थायी वित्तीय स्थिति के आधार पर ही होम लोन की स्वीकृति देती है। इसमें मुख्यतः दो पक्षों पर ध्यान दिया जाता है। पहला है आपकी मासिक आय और दूसरा है आपका स्थायी रोजगार। आपकी मासिक इनकम आपके होम लोन के भुगतान को सपोर्ट करती हो और आपका स्थायी रोजगार आपकी इनकम की स्थिति बताता है, जिससे बैंक ये तय कर पाने में सक्षम होती है कि आप दिए गए लोन को जमा करने में भी सक्षम होंगे। होम लोन क्राइटेरिया के दूसरे पॉइंट की बात की जाए तो वो है आपकी उम्र और रोजगार। दोस्तों, होम लोन लेते समय आपकी उम्र के साथ ही साथ आपके रोजगार की स्थिति होम लोन की स्वीकृति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जब भी बैंक या housing finance company home loan स्वीकृत करती है तो आपकी उम्र और आपके रोजगार यानी जॉब या बिजनेस की स्थिति अच्छे से जांचती है। आपकी उम्र से लोन कितने समय के लिए दिया जाए यह निर्धारित होता है और रोजगार की स्थिति से होम लोन कितना दिया जाए यह निर्धारित करने में बैंक को आसानी होती है। होम लोन क्राइटेरिया का अगला महत्वपूर्ण पॉइंट है आपका Credit Score. हाँ दोस्तों, आज चाहे किसी भी तरह का लोन लेना हो, आपका Credit Score बेहद महत्वपूर्ण होता है। Credit Score 300 से 900 पॉइंट का होता है। इसमें 700 से नीचे पॉइंट के स्कोर को खराब माना जाता है। तो होम लोन लेने के लिए आपका Credit Score 700 से ज़्यादा होना अनिवार्य है और यदि आपका इससे कम स्कोर है तो आपको इसे सुधारने की ज़रूरत है। और यदि आप इसमें सुधार लाना चाहते हैं तो आप हमारी यह वीडियो देख सकते हैं। इसमें हमने Credit Score को सुधारने के लिए कुछ टिप्स दिए हैं। इस वीडियो की लिंक हम इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे सकते हैं या कमेंट्स बॉक्स में आपको दे देंगे। Home Loan Criteria में चौथा और महत्वपूर्ण पॉइंट है डाउन पेमेंट। जब भी आप घर खरीदते हैं तो बैंक घर की वैल्यू का पूरा पैसा लोन के रूप में नहीं देती, बल्कि अमूमन बैंक घर की मार्केट वैल्यू का 80 से 90 फीसदी तक का लोन स्वीकृत करती है। ऐसे में बाकी का बचा अमाउंट डाउन पेमेंट कहलाता है। इसे आप ही को मैनेज करना होता है। एक और बात, यह डाउन पेमेंट आप जितना अधिक रखेंगे उतना लोन स्वीकृति में आसानी होगी, साथ ही आप, आप पर ज्यादा किश्तों का बोझ भी नहीं होगा। दोस्तों अब चलते हैं होम लोन के पांचवें क्राइटेरिया पर, जो है मौजूदा लोन। हाँ दोस्तों, आपके मौजूदा लोन आपके होम लोन स्वीकृति पर बड़ा असर डालते हैं। यदि आपके पहले से ज़्यादा लोन चल रहे हैं तो संभव है कि आपको होम लोन ना मिले, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया होम लोन आपकी आय की क्षमता के आधार पर होता है। पहले से चल रहे लोन आपकी होम लोन रीपेमेंट कैपेसिटी को कम करते हैं। तो हो सके तो होम लोन लेने से पहले या आवेदन करने से पहले अपने वर्तमान में चल रहे लोन आप बंद करवाएं। Home Loan Criteria का आखिरी और छठा पॉइंट है डॉक्यूमेंटेशन। दोस्तों होम लोन में सबसे महत्वपूर्ण होते हैं डॉक्यूमेंटेशन, और यह तीन कैटेगरी के होते हैं। पहला है आपके केवाईसी, दूसरा है आपके इनकम डॉक्यूमेंट और तीसरा है आपकी संपत्ति से जुड़े डॉक्यूमेंट। केवाईसी डॉक्यूमेंट आमतौर पर हर बैंक और फाइनेंस कंपनी में एक तरह के ही होते हैं। इसमें आपके सामान्य आईडी, एड्रेस प्रूफ जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड और एड्रेस प्रूफ शामिल है। इनकम डॉक्यूमेंट हर बैंक में अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन बेसिक तौर पर यदि आप जॉब करते हैं तो आपकी पे स्लिप, फॉर्म नंबर 16 और बैंक का सैलरी सर्टिफिकेट या बैंक का अकाउंट इनकम डॉक्यूमेंट होते हैं। वहीं यदि आप बिजनेस से जुड़े हैं तो आपके business licence, income tax return, GST return, bank का करंट अकाउंट आदि आपके इनकम डॉक्यूमेंट होते हैं। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बहुत सी बैंक और हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां बिना इनकम डॉक्यूमेंट के भी होम लोन उपलब्ध कराती है। तो यदि आपके पास इनकम डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप वीडियो के नीचे home loan without income document लिखकर कमेंट कर सकते हैं। हम आपकी प्रोफाइल के हिसाब से आपको उस बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का सुझाव दे सकते हैं जो आपको बिना इनकम डॉक्यूमेंट के होम लोन उपलब्ध करा सकती है। होम लोन डॉक्यूमेंट में संपत्ति से जुड़े दस्तावेज तीसरे महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट हो सकते हैं। यह हर राज्य, शहर और यहां तक कि संपत्ति के टाइटल के हिसाब से भी अलग-अलग हो सकते हैं। इसके लिए आप जब भी होम लोन के लिए आवेदन करने की सोचे तब स्थानीय बैंक या कंपनी के कर्मचारी से, अधिकारी से संपर्क कर सकते हैं या हमें होम लोन डॉक्यूमेंट लिखकर कमेंट्स कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी Home Loan Criteria से जुड़ी आसान भाषा में जानकारी, लेकिन ध्यान रखें इस वीडियो में बताए गए Home Loan Criteria के बावजूद आपकी पात्रता पूरी तरह से बैंक और हाउसिंग फाइनेंस कंपनी की पॉलिसी पर निर्भर करती है। उम्मीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें ताकि ऐसी ही और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव जानकारी लाने का हमारा मोटिवेशन बरकरार रहे। इसके अलावा यदि आपके किसी दोस्त या रिश्तेदार को भी होम लोन लेना है तो उनसे ये जानकारी शेयर ज़रूर करें। वीडियो पर आखिरी तक बने रहने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। अगली बार ऐसी ही किसी नई जानकारी के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।